एक तरफ मोदी जी इटली के सैर कर रहे हैं और दूसरी तरफ यहाँ सरकार गिराने की पूरी रणनीति तय हो चुकी है। जी हां, कांग्रेस ने बड़ा दावा कर दिया है कि जब चाहे सरकार गिरा सकते हैं। एबीपी ब्रेकिंग न्यूज चला रहा है। वो एबीपी जो रुझानों में और एग्जिट पोल में 400 पार दिखा रहा था, वो अब कह रहा है कि कांग्रेस कभी भी सरकार गिरा सकती है। वहीं राष्ट्रीय अध्यक्ष कांग्रेस के मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी यह कह दिया है कि यह सरकार कभी भी गिर सकती है, ये अल्पमत में बनी हुई सरकार है, ये गलती से बनी हुई सरकार है, ये कभी भी गिर सकती है। तो क्या समझा जाए, NDA की सरकार चार दिन की चांदनी थी और मोदी जी जब तक इटली से आएंगे तब तक उनकी सरकार गिर चुकी होगी। नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं National Dastak. पूरी खबर को विस्तार से समझेंगे क्या कुछ चल रहा है। आपको बता दें, नीतीश और नायडू जो किंग मेकर है इस सरकार के, उसमें भी बड़ा भूचाल आ गया है। बिहार में बीजेपी के मंत्री अपने बयान बदल रहे हैं। कभी बीजेपी के मंत्री बिहार में कहते हैं कि हम नीतीश कुमार के प्रतिनिधित्व में 2025 में विधानसभा चुनाव लड़ेंगे, तो कभी मंत्री कहते हैं कि यहाँ कोई भी किंग मेकर नहीं है। वहीं देखा जाए अगर मंत्रालय के विस्तार में किस तरीके से बिहार को झुंझुना पकड़ाया गया, संतोषजनक जो नीतीश कुमार का डिमांड था रेल मंत्रालय, वो नहीं दिया गया, जिसके बाद अब नीतीश कुमार ने अचानक से बैठक बुला ली है। और इस बैठक पर कयास ये लगाए जा रहे हैं कि जो तेजस्वी यादव ने कहा था कि 4 जून के बाद चचा कुछ कर सकते हैं, कुछ फैसला कर सकते हैं, रोहिणी आचार्य कह रही है कि हम वो तो हमारे चचा हैं, हम उनके बच्चे हैं, हम इंतजार में हैं कि वो कब हमें आशीर्वाद देने आएंगे। तो क्या कुछ बड़ा खेला होने वाला है। आने वाले 29 जून को नीतीश कुमार बैठक करने वाले हैं। नीतीश कुमार की अध्यक्षता में दिल्ली में बैठक होगी, जेडीयू की कार्यकारिणी की बैठक होगी। और अब याद कीजिए पिछली कार्यकारिणी बैठक जब जेडीयू की दिल्ली में हुई थी और उसके बाद सारा खेल बदल गया था। कयास लगाए जा रहे थे कि नीतीश कुमार आरजेडी छोड़कर बीजेपी का दामन थाम सकते हैं और उसके बाद दिल्ली में बैठक हुई और उसके बाद हुआ वही जो कयास लगाए जा रहे थे। और अब एक बार फिर से दिल्ली में बैठक होने वाली है, तो क्या नीतीश कुमार फिर एक बार गेम चेंजर बनने वाले हैं? क्या फिर एक बार वो सारा खेल पलट करने वाले हैं? क्योंकि लगातार जिस तरीके से आरजेडी के नेता दावा कर रहे हैं, साफ कह रहे हैं कि जब नीतीश कुमार के साथ कुछ मन मुताबिक नहीं होता उन्हें कुछ मन मुताबिक नहीं मिलता तो वो मौन हो जाते हैं और उसके बाद तख्ता पलट कर देते हैं, वो सत्ता बदल देते हैं। तो क्या इस बार नीतीश कुमार, जिन्हें मंत्री मनपसंद मंत्रालय ना मिलने के से नाराज होकर बैठक कर रहे हैं और बैठक में फिर एक बार सत्ता पलट करने वाले हैं। बीजेपी के नेता जिस तरीके से बिहार में बयानबाजी कर रहे हैं, उससे साफ दिख रहा है कि अंदर खाने में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। सोशल मीडिया पर और तमाम न्यूज चैनल क्या कुछ लिख रहे हैं, सबसे पहले आपको वो बता दें, एबीपी न्यूज जो है ब्रेकिंग चला रहा है, जब चाहे गिरा सकते हैं सरकार, कांग्रेस का ये दावा है। वहीं नीतीश ने अचानक बुला ली कैबिनेट की मीटिंग, सभी मंत्री होंगे हाजिर, बड़ा फैसला हो सकता है। जो नीतीश कुमार चंद्रबाबू नायडू के शपथ में नहीं गए और उनके तरफ से कोई बयान नहीं आया, उनके मंत्रियों ने कहा कि हो सकता है कि वो बीमार हो, तो वो नीतीश कुमार अब ठीक होकर और एकदम से अचानक कैबिनेट की मीटिंग बुला ली है। भले इसमें बीजेपी के उप मुख्यमंत्री भी शामिल हो, लेकिन इस कैबिनेट की मीटिंग में क्या होगा और अचानक क्यों बुलाई गई है, इस पर सवाल खड़ा होता है। वहीं नीतीश कुमार ने फिर दिल्ली में बुलाई जेडीयू राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक, 29 जून की मीटिंग में क्या होगा, ये बड़ा सवाल है। 29 जून को जो कार्यकारिणी बैठक बुलाई है नीतीश कुमार ने, जेडीयू के राष्ट्रीय कार्यकारिणी बैठक होगी जिसमें जेडीयू के तमाम नेता शामिल होंगे। राष्ट्रीय जो है नीतीश कुमार की अध्यक्षता में ये बैठक होगी। इसमें न सिर्फ विधानसभा के आने वाले विधानसभा बिहार में चुनाव की बात होगी, बल्कि लोकसभा चुनाव जो हुए हैं उसमें जो सीटें आई हैं उन सभी बातों पर समीक्षा बैठक की जाएगी, उन सभी बातों पर समीक्षा होगी और नीतीश कुमार कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं इस बैठक में, ये सबसे बड़ा सवाल है। क्योंकि नीतीश कुमार जब नाराज होते हैं, जैसा कि जेडीयू के नेता दावा कर रहे हैं, नाराज होते हैं तो पहले वो मौन हो जाते हैं और उसके बाद फिर सत्ता पलट कर देते हैं। ये नीतीश कुमार है। जिस तरीके से नीतीश कुमार को नजरअंदाज किया गया और अब कहा जा रहा है कि कोई किंग मेकर नहीं है, उसके बाद क्या नीतीश कुमार कोई बड़ा फैसला कर सकते हैं? और आप जानते हैं नीतीश कुमार राजनीति के और बिहार के एक मंझे हुए खिलाड़ी हैं। जब तक राजनीतिक पार्टियां कुछ प्लान करती हैं तब तक नीतीश कुमार सब कुछ खेल बदल कर रख देते हैं। वो नीतीश कुमार हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। ये नीतीश कुमार के लिए लाइन कही जाती है। नीतीश ने दिल्ली में बुलाई जेडीयू राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक। 29 जुलाई की बैठक में क्या होगा, ये जो है बड़ा सवाल है। 29 तारीख को ये जो बैठक होगी उसमें क्या फैसले लिए जाएंगे, नीतीश कुमार आने वाले दिनों में क्या कुछ करने वाले हैं, क्यों कांग्रेस जो है वो दावा कर रही है कि हम जब चाहें सरकार पलट सकते हैं, जब चाहें हम सरकार गिरा सकते हैं। वही राष्ट्रीय अध्यक्ष जो मल्लिकार्जुन खड़गे, उनका भी यही कहना है कि ये गलती से बनी हुई सरकार है, कभी भी सरकार गिर सकती है। पत्रिका ने लिखा है, नीतीश कुमार ने अचानक बुलाई बैठक, ले सकते हैं बड़ा फैसला। तीन महीने के बाद इनकी कैबिनेट की बैठक हो रही है, वो भी अचानक बुलाना, इस पर सवाल खड़े हो रहे हैं। चंद्रबाबू नायडू के शपथ ग्रहण में नहीं पहुंचे नीतीश कुमार, एनडीए में सब ठीक तो है ना, ये आरजी ने, आरजेडी के नेता ने सवाल किया था जब सियासत गर्म हो गई थी, जब नीतीश कुमार चंद्रबाबू नायडू के शपथ में नहीं पहुंचे थे और उसके बाद सियासत गर्म होते हुए सवाल किए जाने लगे थे कि क्या आपस में एनडीए गुट में सब कुछ ठीक चल रहा है, आखिर नीतीश कुमार क्यों नहीं गए, उनकी तबीयत खराब, कभी उन्होंने हालांकि स्पष्टीकरण नहीं दिया, उन्होंने सोशल मीडिया पर बधाई दी, लेकिन वहां पर उपस्थित ना होना नीतीश कुमार का एक सवाल, बहुत बड़ा सवाल खड़ा कर देता है और इस पर खूब सियासत गर्म हुई थी। नीतीश कुमार के मन का ना हो तो वो मौन हो जाते हैं। जानिए एनडीए में इस बात पर क्यों मचा हलचल। तो ये जो बात मैं बता रही हूँ, नीतीश कुमार के चंद्रबाबू नायडू के शपथ ग्रहण में शामिल ना होने पर आरजेडी प्रवक्ता एजाज अहमद ने मुख्यमंत्री का जाना नहीं जाना उनका अपना मामला है, लेकिन एक बात स्पष्ट है कि अंदर खाने में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है और एनडीए के अंदर जूतम पैजम की स्थिति है जो कुछ दिनों में बाहर आ जाएगी। जितने तामझाम लेकर दिल्ली में नीतीश कुमार ने भाषण दिया था, उससे तो ऐसा लग रहा है कि सब कुछ बिहार को मिलने वाला है, लेकिन जो कुछ मिला वो सिर्फ ऊंट के मुंह में जीरा के समान है। और इसीलिए आर आरजेडी के प्रवक्ता ये साफ कह रहे हैं कि जो कुछ नीतीश कुमार को उम्मीद थी, बिहार को स्पेशल स्टेटस की मांग थी, उन्हें रेल मंत्रालय की मांग थी और भी कई अहम मंत्रालय जो है वो नीतीश कुमार को उम्मीद थी जो कि नहीं दिया गया, और जिसके बाद जेडीयू में साफ नाराजगी देखने को मिली थी। तो इस तरीके से साफ पता चल रहा है कि बिहार में सब कुछ ठीक नहीं है, बिहार में कुछ हलचल हो रहा है और फिर एक बार बिहार कुछ बड़ा दाव खेल सकता है। इस सरकार में कुछ तो होने जा रहा है। जिस तरीके से कांग्रेस दावा कर रही है, ऐसे में सवाल खड़ा हो जाता है कि क्या कांग्रेस ने बहुमत जुटा ली है, जो बहुमत की जरूरत है सरकार बनाने के लिए। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने शुक्रवार को कहा कि एनडीए की सरकार गलती से बनी है, मोदी जी के पास जनादेश नहीं है, यह अल्पसंख्यक सरकार है, यह सरकार कभी भी गिर सकती है। एनडीए सरकार अल्प अल्पमत में है, कभी भी गिर सकती है, मल्लिकार्जुन खड़गे का बड़ा दावा। तो ये जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का दावा है। एबीपी न्यूज जो जिसके एग्जिट पोल में भाजपा 400 पार कर रही थी, वो एबीपी न्यूज आज खबर चला रहा है, वो ब्रेकिंग न्यूज चला रहा है कि कांग्रेस कभी भी एनडीए की सरकार गिरा सकती है। तो ये बात सोचने वाली जरूर है। आप बिहार में देखें किस तरीके से बीजेपी के नेताओं के बयान बदल रहे हैं। बिहार के सीएम नीतीश कुमार को लेकर बीजेपी नेताओं के बयान कैसे बदलने लगे, इसे समझने के लिए पहले ये दो बयान पढ़िए। शपथ के पहले ये 5 जून का बयान है। सम्राट चौधरी चौधरी जो डिप्टी सीएम है बिहार के, उनका कहना था, हम 2025 का चुनाव नीतीश के कुमार के नेतृत्व में लड़ेंगे। वे बिहार के नेता हैं। बिहार में उन्नीस सौ छियानवे से हम नीतीश कुमार के नेतृत्व में चुनाव लड़ रहे हैं। ये बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी का कहना है, जो ये पांच तारीख को इनका बयान है। ये जब शपथ नहीं हुआ था, जब इन्हें जरूरत थी गठबंधन की, नीतीश कुमार की, उस वक्त का ये बयान है। और अब शपथ के बाद का बयान सुनिए। ये भी डिप्टी सीएम है, विजय सिन्हा बिहार के डिप्टी सीएम है, बीजेपी के नेता है। अब ये क्या कह रहे हैं, बिहार में ना कोई किंग है और ना कोई मेकर, सभी जनता से मिले जनादेश पर राष्ट्र के विकास के लिए तत्पर हैं। ये भी बिहार के डिप्टी सीएम है और विजय सिन्हा का अब जो है बयान बदल चुका है। तो दो बीजेपी के नेता, दोनों डिप्टी सीएम और दोनों के बयान को समझिए किस तरीके से बदल रहे हैं। एक तरफ एक व्यक्ति कहता है कि हम नीतीश कुमार के नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे, दूसरा कहता है कि कोई किंग मेकर नहीं है, ना ही कोई किंग है। तो इस बदलते बयान को लेकर भी तमाम जो है भूचाल आया। वहीं एक एक्सपर्ट जर्नलिस्ट ने बताया है, रवि उपाध्याय हैं, वो क्या कहते हैं इस पर, उससे पहले क्या कुछ बिहार की बातें हैं, बिहार में नीतीश कुमार का कितना कैडर है वो जानिए। नीतीश कुमार को लेकर सिर्फ पांच दिन में बिहार बीजेपी नेताओं के इस बदलते बयान पर सियासत शुरू हो गई है। वरिष्ठ पत्रकार रवि उपाध्याय बताते हैं कि नीतीश कुमार किंग मेकर है, इसमें अब कोई दो मत नहीं है। केंद्र सरकार की चा, चाबी भी जेडीयू और टीडीपी के पास है, इसमें कोई इनकार नहीं कर सकता। कहीं ना कहीं नीतीश कुमार का वोट बोलता है और महिलाओं का जो वोट मिला है वो नीतीश कुमार पर ही मिला है। तो जो भी भाजपा को महिलाओं का भी वोट मिला है वो इसलिए क्योंकि भाजपा के साथ नीतीश कुमार खड़े थे बिहार में, इसलिए भाजपा को जो वोट मिले हैं वो नीतीश कुमार के नाम पर ही मिले हैं। ये बड़ी बात कह रहे हैं। आगे कहते हैं, इस चुनाव में नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू को चुनाव में अठारह दशमलव पांच दो फीसदी वोट मिले।
ये 16 सीट पर लड़े हैं और 12 सीट जीतने में सफल रहे। ये स्ट्राइक रेट बता रहा है कि नीतीश कुमार की चमक और दमक दोनों ही बरकरार है। बीजेपी के नेता भले ही बिहार में कुछ भी बोल लें, लेकिन NDA में नीतीश कुमार सर्वमान्य नेता हैं, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। वहीं अब एक और बड़ी खबर निकल कर आई, जो दो दिन पहले साकेत गोखले टीएमसी के नेता ने दावा कर दिया था और उसने उन्होंने क्या कुछ कहा वो सुनिए। बीजेपी बहुत जल्दी 240 से 237 पर आने वाली है। बंगाल में भाजपा के तीन सांसद हमारे संपर्क में हैं, तो ये भी बड़ा दावा है। टीएमसी के नेता है साकेत गोखले और वो कह रहे हैं कि बंगाल में तीन सांसद, भाजपा के तीन सांसद टीएमसी के संपर्क में है, तो भाजपा जल्द ही 240 से 237 पर आने वाली है। ये भी अपने आप में एक बड़ी खबर है। और तेजस्वी यादव ने जो आशंका जताई थी 4 जून के बाद चाचा कुछ बड़ा फैसला ले सकते हैं, आने वाले समय में जो बैठक होने वाली है उसमें भी कयास यही लगाए जा रहे हैं। नीतीश कुमार को मंत्रिमंडल ना मिलना, उनका मनचाहा पद ना मिलना भी नाराजगी की ओर इशारा करता है और उसके बाद ये बैठक कोई बड़ा फैसला, कोई ये बैठक कोई बड़ा निर्णायक फैसला ले सकता है, ये भी बड़ी बात है। मोदी कैबिनेट 3.0 रेल मंत्रालय नहीं मिलने से जेडीयू नाराज, नीतीश कुमार की पार्टी ने कही बड़ी बात। तो लगातार ये दावे किए जा रहे हैं और हर तरफ यही चल रहा है कि क्या नीतीश कुमार आने वाले समय में जो 29 तारीख की बैठक होने वाली है, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक, जिसकी अध्यक्षता खुद नीतीश कुमार करेंगे, जहां पर आने वाले विधानसभा सभा चुनाव की चर्चाएं होंगी, जहां पर लोकसभा चुनाव की समीक्षा की जाएगी। क्या इसी बैठक में कोई बड़ा निर्णय लिया जाएगा? क्या इस बैठक में नीतीश कुमार कुछ पलट खेल पलट कर सकते हैं? और क्या इसी का इशारा देखते हुए कांग्रेस ने कह दिया है कि वो जब चाहे सरकार पलट सकती है? क्या कांग्रेस ने वो बहुमत जुटा लिए हैं? आखिर राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष, ये दावा कैसे कर रहे हैं कि कभी भी ये सरकार गिर सकती है? एबीपी न्यूज ये खबर कैसे चला रहा है जो एग्जिट पोल में 400 पार दिखाता था? ये सभी समीकरण आपस में जोड़कर देखें तो सवालिया निशान यही है कि कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी के इटली से आते आते इधर भारत में कुछ खेला ना हो जाए और वो आए तो उन्हें अपने पद से इस्तीफा ना देना पड़ जाए, ये बड़ा सवाल है। इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SCRIBE करने के लिए रेड कलर के SCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।